नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के तरफ से बार बार ईडी के समन की अनदेखी की जाती है। कोई ना कोई बहाना बनाते हैं, लेकिन ईडी के सामने पेश नहीं होते। दिल्ली के कथित शराब घोटाला मामले में ईडी ने केजरीवाल को आठवां समन भेजा है और 4 मार्च यानी कि आज केजरीवाल को पूछताछ के लिए पेश होने को कहा गया। लेकिन आज ही दिल्ली सरकार बजट पेश करने वाली है। ऐसे में केजरीवाल के ईडी के सामने पेश होने को लेकर एक बार फिर सवाल खड़े हो गए हैं। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं CapitalTV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या लग रहा है, आज पेश होंगे क्या?
बिल्कुल नहीं होंगे, ये भगोड़ा हो चुके हैं। ये कैसे जाएंगे ईडी के सामने, क्योंकि उनको मालूम है कि ईडी के पास गए और गिरफ्तार हुए। घूम घूम के आजकल वो टेलीविजन चैनल वाले सब चेक कर रहे हैं, वो दिन भर का डिबेट का प्रोग्राम है इलेक्शन के दौरान, है जम के पीआर हो रहा है। बेवकूफ की माफिक एंकर जो है, आप अपनी राय बताइए, आपको तो बहुत सारा ईडी में क्यों नहीं जा रहे हैं, काउंटर सवाल नहीं पूछेगा, पूछेगा क्या कि भाई ईडी के समन में आप वहां क्यों नहीं जा रहे हैं, और उसके बाद छोड़ देगा भाषण देने के लिए। ये बड़े-बड़े टेलीविजन चैनल के एंकर्स पढ़ाई लिखाई करते हैं नहीं करते हैं, समझ में नहीं आता। पिछले समन और इस समन में एक बहुत बड़ा फर्क आ गया है जो इनको इल्म तक नहीं है। बड़े-बड़े चैनल बन करके घूमते हैं ये सब, पढ़ाई लिखाई साढ़े सत्ताईस, ध्यान ही नहीं देना दुनिया में क्या चल रहा है। और एक व्यक्ति को जो है अपना प्लेटफॉर्म दे दो, भाई अगर ऐसे ही पीआर करना है लिख दो ऊपर प्रायोजित प्रोग्राम, क्यों इतना तमाशा कर रहे हो? वो जहां जा रहा है अपने साथ लोगों को लेकर के जा रहा है, ये भी करार में है तो पंजाब का ऐड दिल्ली का ऐड बंद हो जाएगा। अब वो बोलेगा पब्लिक ताली बजाएगी, पब्लिक में क्या मैसेज जाएगा कि भाई आम जनता जो है केजरीवाल के साथ है। फर्क क्या आया है? फर्क बहुत साफ है। तमिलनाडु में चार पांच आईएएस अधिकारियों के खिलाफ एक सैंड माइन घोटाला में जो है वो ईडी ने समन किया। अब सैंड माफिया तो राज्य सरकार चलाती है हर जगह, प्रोटेक्शन के लिए खड़े हो गई स्टालिन सरकार, चली गई हाई कोर्ट कि भाई नहीं जाना है, ये तंग किया जा रहा है, इन लोगों का डायरेक्टली कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। हाई कोर्ट ने भी कह दिया मत जाना है। ईडी वाले आ गए सुप्रीम कोर्ट। तीन दिन पहले फैसला आ गया कि ईडी बुलाना है तो आपको जाना है।
आप ईडी के समन्स का निरादर नहीं कर सकते। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो पूरे देश में लागू हो गया। वो अब बुलाया गया है, अब ये नहीं गए तो तो मैं टीवी डिबेट्स की बात इसलिए मैंने कर किया क्योंकि केजरीवाल वहां गेस्ट जाकर बोले कि देखिए हमने तो वहां जाकर के कह दिया है कि हम कोर्ट में जाके साबित करेंगे हम लोग कि ये इलीगल है। भाई कोर्ट में साबित करो, तुम तो रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करो कि समन ही इलीगल है। और कोर्ट में किसने कह दिया कि वहां पे लीगैलिटी और इलीगैलिटी साबित होना है? कोर्ट के सामने दो सवाल है बस। पहला सवाल यह है कि आप निरादर जो कर रहे हो, अवहेलना जो कर रहे हो समन्स की, उसका वैलिड ग्राउंड है या नहीं है? क्या आप जो बहानेबाजी कर रहे हो वो बहाने वैलिड है या नहीं है समन्स को मिस करने के लिए? जज ये तय करेंगे लीगल और इलीगल समन्स है या नहीं है, ये नहीं होता। और दूसरा जो जज साहब के सामने सवाल है वो ये कि क्या आपने ईडी के समन्स के का निरादर करके क्या अपने ऊपर आईपीसी 174 के तहत जो सजा है वो आपने कबूल करना है, आपने वो काम किया है या नहीं किया है, मतलब आपको सजा देनी है या नहीं देनी है। लीगैलिटी इलीगैलिटी का सवाल ही नहीं है। और आपने जो है बजट कर दिया, पिछली बार बुलाया तो आपने कह दिया अविश्वास प्रस्ताव आ गया माय लॉर्ड, चिट्ठी लिख दी। अबे अविश्वास प्रस्ताव बीजेपी थोड़े लेकर के आई, तुमने टाइम डेट मिला करके कह दिया, तुमको पंद्रह तारीख को देना था, आप उसको आगे लेकर के चल रहे थे। वो तो एलजी को भी चिट्ठी लिखना पड़ा कि भाई बजट जो है राष्ट्रपति के से साइन होकर के आ चुका है, उसको प्रेजेंट क्यों नहीं कर रहे हो? तो समन्स का वेट कर रहा था, चार तारीख को किया गया, बुलाया गया तो चार तारीख को रख दिया। अब अगला समन होगा तो सत्रह सात तारीख आठ तारीख को हो दिया जाएगा, तो फिर कोई दूसरा बहाना करेगा।
हम्म।
तो आप ये समझिए कि ये बार बार ये क्यों कर रहा है, ये शहीद बनने की कोशिश में मीडिया उसका पूरा साथ दे रही है। बिका हुआ जो बेकार के लोग कहते हैं भाई गोदी मीडिया, गोदी मीडिया, ये जितने बड़े बड़े गोदी मीडिया वाले हैं वो सब के सब जो है वो केजरीवाल की दलाली में लगे हुए हैं पूरी तरीके से।
प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है, कोई सवाल नहीं पूछता। भाई पूछना चाहिए ना कि भाई वो कह रहा है कि भाई कोई घोटाला ही नहीं हुआ है, जबरदस्ती तंग किया जा रहा है, भाई जबरदस्ती तंग किया जा रहा है। और ये कह रहे हैं देखिए सुप्रीम कोर्ट ने तो मनीष सिसोदिया के केस में कहा कि अगर ट्रायल कोर्ट में दो दिन में ये टिकेगा नहीं, दो मिनट में ये केस खत्म हो जाएगा। और बेवकूफ के माफिक जो है एंकर बैठा हुआ है, हाँ हाँ कर रहा है। उससे मांगते ना कि जजमेंट में कहां लिखा हुआ है, जजमेंट में ये बात कहां लिखी हुई है, कहीं नहीं लिखा हुआ है। बहस के दौरान जज साहब ने ये बातें कही, तमाम दलाल मीडिया उसको उठा दिया। अखबार में भी ऐड चलता है ना इन लोगों का, हजार हजार करोड़ रुपए का बात है। ये मीडिया वाले सब जो है नीचे गिर गए। वो जज ने कह दिया, जज ने कह दिया, जज साहब को फिर कहना पड़ा। नेक्स्ट हियरिंग में जज साहब ने कहा कि कोर्ट के दौरान हम लोग कोई बात कहते हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि वो जजमेंट का हिस्सा है। लेकिन इन बेवकूफ एंकरों को या फिर उनको कहा जाता है कि भाई केजरीवाल से सवाल नहीं करना, जानते होंगे, इतने भी बेवकूफ नहीं है, है ना। तो ये लोग सवाल नहीं करते क्योंकि उनको कहा जाता है कि भाई सवाल करोगे तो फिर ऐड बंद कर दूंगा, है ना, ऐड बंद कर दूंगा, इसी धमकी में ये लोग हैं। लेकिन यहां तो कुछ नहीं है, हम तो बोल ही सकते हैं। तो भाई ये बता दो कहां है केजरीवाल लिखा हुआ जजमेंट के अंदर कि दो दिन के अंदर मामला खत्म हो जाएगा? लिखा हुआ क्या है? हाईकोर्ट के जजमेंट में लिखा हुआ है कि Manish Sisodia is the chief architect of शराब घोटाला, और संजय सिंह के बारे में लिखा हुआ है the chief conspirator of excise scam. Mastermind बाहर बैठा हुआ है और मास्टरमाइंड घूम के कह रहा है कि देखो जी कोर्ट में कुछ नहीं कहा गया। तो ये तो मुझे लग रहा है कि केजरीवाल जो है ये सबको टोपी पहना रहा है, जज साहब को भी टोपी पहना दे रहा है, हाईकोर्ट को भी टोपी पहना दे रहा है, सुप्रीम कोर्ट भी टोपी पहना दे रहा है, और RouseAvenueCourt को भी टोपी पहना दे रहा है, जनता को टोपी पहना तो बहुत दिन से वो पागलों के घूम रहे हैं कि भाई केजरीवाल बड़ा ईमानदार है।
कब तक पहनाएंगे टोपी?
भाई टोपी अब पहनने का, टोपी उतरने का वो अग्निपथ में डालोगे ना, हवा तेज चलना स्टार्ट हो चुका है, ये टोपी उड़ेगा और ये बहुत जल्द कानून के दायरे में आएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो दिल्ली के CM Kejriwal इससे पहले कोई ना कोई ड्रामा कर ईडी के सामने पेशी से भागते रहे और आज भी केजरीवाल ईडी के सामने पेश नहीं होंगे। लेकिन सवाल ये है कि आखिर बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी? एक ना एक दिन तो केजरीवाल को ईडी के सवालों का सामना करना ही पड़ेगा। फिलहाल सबसे बड़ा सवाल में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।